हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra tech media sister. हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं NCC लिमिटेड है और RVNL पे बात कर लेते हैं थोड़ा पहले। अभी दोस्तों मैंने कल ही आपको अपडेट किया था इसके क्वार्टर टू रिजल्ट्स पे और मैंने आपको जैसा कि बताया था वीडियो के अंदर चौंकाने वाले रिजल्ट आए हैं, फिर टारगेट दिया था। तो टारगेट दोस्तों इसके काफ़ी फास्ट हिट हो रहे हैं, मतलब शेयर में <laughs> इतनी ज़्यादा जल्दी मेरे को उम्मीद नहीं थी इतना जल्दी पॉइंट ब्रेकआउट कर देगा, बल्कि मैंने आपको टारगेट पर बता दिया था कि हम लोग ये टारगेट लेके चलेंगे, तो टारगेट अचीव हो चुका है, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे और साथ में NCC टू के ऊपर मतलब NCC के क्वार्टर टू रिजल्ट पे भी बात करेंगे और कंपनी का लेटेस्ट कंडीशंस जो है उसके ऊपर चर्चा करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस नहीं होंगे। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फटाफट समझते हैं और आप यहाँ पे भी ज्वाइन करके मेंबरशिप ले सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल RVNL को ही समझ लेते हैं। मैं डायरेक्ट दोस्तों, क्योंकि हम लोगों ने कंपनी को कल ही अभी समझा है, तो अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा समझना है तो आप जाहिर सी बात है आप इस वाले वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। हम लोग डायरेक्ट इसके चार्ट पे बात करते हैं क्योंकि आज जो लेटेस्ट न्यू चीज़ें हुई हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। कल ही मैंने मतलब ये सारे लेवल्स पहले के ही मार्क हैं, कुछ अनचेंज नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी देख रहा होगा आपको, तो यहाँ पे ये सिक्सटी वन रुपीज़ टेन पैसे का कल के लिए टारगेट था, मतलब आज के लिए था, वो अचीव हो चुका है, आज ही हिट हो रहा था, थोड़ा उससे बिलो क्लोज हुआ है दोस्तों, और ये थोड़ी चिंता वाली बात है, ठीक है। भले ही आज आपको जो इन्वेस्टमेंट है वो टॉप वॉल्यूम था इसका, आज के दिन का सबसे ज़्यादा एक्टिव शेयर जो है अपने India के तरफ से, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से, वो RVNL का था। इतनी बड़ी वॉल्यूम के साथ आज देखिए ये शेयर काफ़ी एक्टिव था तो, और चर्चा में भी था क्योंकि जाहिर सी बात है चीज़ें इसके साथ अच्छी हो रही हैं, अच्छे अच्छे ऑर्डर मिल रहे हैं, तो ये सब इस चर्चा में है। तो इसके बाद अभी क्या टारगेट है, तो सिक्सटी वन टेन पैसे के बाद सेवेंटी टू रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे का टारगेट है। और दोस्तों जिन लोगों को बाई के लिए जाना था, मैंने आपको ये जो जोन बता रखा है मतलब चार्ट के हिसाब से, और अगर आप गुड इन्वेस्टर को फॉलो करते हैं कि नहीं अब अगर ऊपर चला गया है तो अगर हमारा पाँच छः साल का व्यू नहीं है तो हम ऊपर नहीं खरीदेंगे, अगर उस चीज़ को फॉलो अप करते हैं तो उस हिसाब से जो मतलब मैंने आपको जो टारगेट दिया था, मतलब अगर उतना लंबा व्यू है तब तो आप करंट प्राइस पे खरीद सकते हैं, पर आप उतना शॉर्ट व्यू नहीं, मतलब लॉन्ग व्यू नहीं फॉलो करते हैं तब आपको ये जो फिफ्टी वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का जोन है वही जोन दिखता है मेरे को, मतलब बाई के कॉल के लिए दिखता है। जो लोग खरीद रखे हैं दोस्तों वो अभी कल भी होल्ड करेंगे।
और आपको एक चीज़ और भी ध्यान रखनी है कि ये जो फिफ्टी एट रुपीज़ एट्टी पैसे के अराउंड के लेवल्स हैं, इसके ऊपर हमको trade करता हुआ मिले। और अगर ये क्लोजिंग भी करता है तो आ, कल आपको ध्यान रखना है कि ये जो क्लोजिंग है इसकी, ये फिफ्टी सिक्स रुपीज़ फिफ्टीन पैसे से ऊपर हो, ताकि हम लोग अभी भी इसमें होल्ड करके चल सकें। वरना जो लोग इसमें अभी तीस से बन के चल रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी देखिए हंड्रेड परसेंट आज अचीव हो चुका है शेयर में और ये काफ़ी फास्ट में हुआ है, तो ये काफ़ी बड़ी बात होती है दोस्तों, ठीक है। तो उस हिसाब से मतलब आप समझ गए होंगे कि जब इतना ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है तो हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग के प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बने, पर कंपनी का अभी डाटा और चीज़ें देख के दोस्तों ऐसा प्रतीत नहीं हुआ है। जैसे कि मैं अभी आपको RVNL पे हम लोग थोड़ा लेटेस्ट में अगर मैं आपको कुछ इसमें एक सेकेंड RVNL पे कुछ अभी लेटेस्ट में हुआ है तो मैं उसको आपको यहाँ पे ज़रूर से मेंशन कराना चाहूँगा। तो देखिए वही चीज़ है जो स्ट्रॉन्ग फ्लो था, उसी वजह से हर जगह पे देखिए दोस्तों हर लोग RVNL को अभी इस टाइम पे डिस्कस कर रहे हैं। हर एक आपको NEWS चैनल पे मिल जाएगा RVNL को इतना ज़्यादा क्यों डिस्कस किया जा रहा है। और दोस्तों जब डिस्कस किया जा रहा होता है तो ऐसे ही नहीं हवा में होता है शेयर, शेयर में जाहिर सी बात है कुछ नया चेंजेस होता है, ग्रोथ होता है, और इसी वजह से उनकी एक हवा सी फैली होती है वातावरण में और शेयर हमेशा डिस्कस हो रहे होते हैं उस लेवल के अराउंड। तो आज भी था ऐसा, कल भी था ऐसा मूवमेंट, और आपको ग्यारह दिन के मतलब पाँच दिन के अंदर ही बाईस परसेंट का रिटर्न दे चुका है शेयर। तो इस हिसाब से बहुत तेज, अगर हम लोग दोस्तों पचास रुपये से भी देखें तो ये शेयर काफ़ी तगड़ा अभी हमको पच्चीस परसेंट तक जा चुका है, तो ये बहुत बेहतरीन यहाँ पे मूवमेंट रही है। आज की जो बहुत जगह पे क्लोजिंग ये मेंशन है सिक्सटी वन रुपीज़ सिक्सटी पैसे की, मतलब डे हाई के अराउंड की। यहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा चेंज इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये हमेशा रिकॉर्ड जो करता है ट्रेडिंग व्यू, ये एक मिनट पहले की रिकॉर्डिंग अपने मैप में शो करता है, ठीक है। तो उसके लेवल के अराउंड है सिक्सटी फाइव रुपीज़, इसीलिए यहाँ पे सिक्सटी रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे का दिख रहा है जो। तो ये इस शेयर के ऊपर बात हो गई, जो बाई करके चल रहे हैं वो होल्ड करके चलें, यही इस पे अपडेट था। NCC पे डिस्कस करते हैं। NCC दोस्तों ये भी सेम फील्ड में आ जाती है, इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन में। सेवेंटी एट रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे के अराउंड trade कर रही है। अच्छी खासी इसकी मूवमेंट भी आज थी। फरवरी टेन को इसके अब क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आएंगे। अर्निंग पर शेयर इसका भी ठीक ठाक है। मार्केट कैपिटल हमका इसका, हम लोगों को इसका forty five point nine two seven billion के अराउंड दिखता है, जो कि एक सही जोन में है। डिविडेंड ईयर जो है इसका two point seven three percent है, जो कि बहुत बेहतरीन नहीं है, पर हाँ प्रोवाइड कर रहा है। प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें तो एट हमको देखने को मिल जाता है, जो कि इसके सेक्टर वाइज सही जगह पे है। चार्ट में अगर हम लोग कुछ लेवल रिकॉल्स करें दोस्तों तो ये वापस से अपने पुराने एक जोन में है जो कि इसका रेजिस्टेंस लेवल था। और इसकी रैली की बात करें तो ये भी शेयर काफ़ी अच्छा रिटर्न देता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि फिफ्टी थ्री रुपीज़ से और अभी seventy eight rupees twenty five पैसे पे आया है और ये काफ़ी फास्ट आया है, ठीक है, क्योंकि ये ट्वेंटी जून का डाटा है और अभी हम लोग इतने कम टाइम में ही यहाँ पे पहुँच गए। तो इस हिसाब से इसकी भी स्पीड की रैली जो है बहुत फास्ट थी। जैसे आपको इसमें दिखेगा कि ये जो जोन का रैली था ये बहुत फास्ट था, इसके बाद ये थोड़ा सा करेक्शन फेज रहा इसका और ये शेयर वापस से अपने पुराने रेजिस्टेंस लेवल पे आ चुका है। तो इसकी फाइनेंशियल कंडीशन समझते हैं, फिर उसके बाद इसके चार्ट पे बात करेंगे। तो करंटली इंडियन रुपीज़ में 4913 करोड़ की मार्केट कैपिटल है, बुक वैल्यू इसकी नाइन्टी टू रुपीज़ सेवेंटी पैसे, मतलब अभी भी करंट जोन के अराउंड कोई दिक्कत नहीं है। फेस वैल्यू इसकी टू देखने को मिल जाती है, रिटर्न ऑन एसेट जो है इसका 2.42% का देखने को मिलता है। 12 महीने की कंडीशन में इसके भी नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं, परसेंटेज जो है, क्योंकि 26% इसका प्रॉफिट ग्रोथ इंक्रीज हुआ है, सेल ग्रोथ भी अच्छा देखने को मिलता है। क्वार्टर वाइज रिजल्ट में दोस्तों कुछ इसके इतना ज़्यादा चेंज हमको नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। जैसा क्वार्टर वन का रिजल्ट था ऑलमोस्ट सेम रिजल्ट है, तो पर हम लोग नंबर देख लेते हैं कितना देखने को मिलता है। प्रमोटर्स की होल्डिंग इसमें 22% है, जो कि और बेटर हो सकती है क्योंकि ये कम होल्डिंग्स है। अब अगर इसके हम लोग दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट्स पे बात करें तो जैसे कि प्रीवियसली क्वार्टर में 137 करोड़ का प्रॉफिट था, इस बार 138 करोड़ का नेट प्रॉफिट किया है, जो कि लास्ट ईयर से बेटर है और उससे पहले से तो बहुत ज़्यादा बेटर है। तो इस हिसाब से कंडीशन में बेहतरीन परफॉर्मेंस है। प्रॉफिट मार्जिन में इसके थोड़ी एक तरीके से हमको देखने को मिलेगा कि थोड़ा सा कमी आई है। कोविड से पहले भी इसके परसेंटेज काफ़ी अच्छे थे, कोविड के टाइम पे इन्होंने 10-9 अराउंड रखा और इस टाइम पे इसके परसेंटेज जो प्रॉफिट मार्जिन है उसमें थोड़ा सा चेंज यहाँ पे हमको देखने को मिलता है, मतलब घटा है थोड़ा सा। बाकी सेल और चीज़ों की बात करें तो उसमें हमको ऑब्वियसली ग्रोथ दिख रही है प्रीवियस ईयर से और बाकी जगहों से, तो ये भी एक चीज़ है। तो डाटा इसका अच्छा है ओवरऑल दोस्तों, क्योंकि कंपनी लगातार बेहतरीन, अभी 12 महीने की कंडीशन भी इसकी ठीक देखने को मिलती है। तो ओवरऑल डाटा में कोई कमी नहीं है और कंडीशन वाइज अच्छा है। तो चार्ट पे अपडेट ले लेते हैं। तो दोस्तों मैंने जब आपको लास्ट टाइम अपडेट किया था इस शेयर पे, तो हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था अराउंड 4 जुलाई के अराउंड, और उसके बाद मैंने आपको सेवेंटी फोर रुपीज़ का टारगेट दिया था जो कि अचीव हो चुका था, तो इसलिए इस पर अपडेट करना ज़रूरी था। और अभी क्या लेटेस्ट जोन है, कॉल्स कहाँ पे दिखती हैं वो सब मैं मार्क कर देता हूँ। तो अभी सेवेंटी थ्री रुपीज़ के अराउंड बाई की कॉल दिखती है, सपोर्ट अराउंड सेवेंटी रुपीज़ फिफ्टी पैसे के अराउंड, स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें जो अपकमिंग टारगेट है वो अराउंड अभी हमको देखने को मिलता है सेवेंटी नाइन रुपीज़ फोर्टी पैसे, जो कि ईजी अचीव टारगेट है। उसके बाद हम लोग लेके चलने वाले हैं एट्टी थ्री रुपीज़ सेवेंटी पैसे, और अगर आप इसमें लॉन्ग व्यू के लिए भी रखते हैं तो हम लोगों को देखने को मिलेगा नाइन्टी सेवन रुपीज़ फिर वन हंड्रेड सेवेंटीन। देखिए दोस्तों ये भी इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन में आता है और इसका भी वॉल्यूम आज अच्छा रहा है। तो एक तरीके से देखा जाए तो दोस्तों जो जितनी भी कंपनियां इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन ब्रैकेट में आती हैं, सेक्टर में आती हैं, उन सब में आज थोड़ी हलचल अच्छी थी। अब चाहे वो किसी एक कंपनी की वजह से सबका मुराल इन कंपनियों की तरफ झुका हो या हर किसी कंपनी के लिए कुछ एक अच्छा गवर्नमेंट की तरफ से आया हो, तो फिलहाल इस वजह से हम लोगों को जो ग्रोथ है दोस्तों दोनों ही में देखने को मिलेगी। इसमें भी काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट अपना दे रहे हैं लोग और ncc में दे रहे हैं, तो ncc में भी दे रहे हैं, तो ये एक तरीके से दोनों के ऊपर अपडेट हो जाएगा। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।